Hello and welcome to Sports Fact. देखिए IPL 2022 सब ज्यादा दिन दूर नहीं और उससे पहले देखिए आपको बता दें कुल 1214 players के नाम रजिस्टर हुए थे BCCI के पास, जिसमें से 590 players को BCCI ने शॉर्टलिस्ट किया अपकमिंग ऑक्शन के लिए, जो कि 12 और 13 फरवरी को होने वाला है। अब कुछ ही दिन दूर है ऑक्शन और उससे पहले एक बहुत बड़ी अपडेट आई है BCCI के तरफ से। देखिए BCCI ने कंफर्म किया है फ्रेंचाइजेस को कि जितने भी England players जिन्होंने अपना नाम दिया है, कुल 24 England players हैं, वो पूरे IPL ड्यूरेशन के लिए अवेलेबल होंगे। जी हाँ, कयास ऐसी लगाई जा रही थी कि बीच में ही वो मैच छोड़ के जा सकते हैं England players, लेकिन अब BCCI ने ये कंफर्म कर दिया है कि ऐसा नहीं होगा। ecb के तरफ से उनको ये नोटिस आ गया है कि जितने भी England players हैं वो पूरे IPL सीजन के लिए अवेलेबल होंगे, यानी पूरे IPL के लिए वो अवेलेबल होंगे, वो बीच में मैच छोड़कर नहीं जाएंगे। देखिए ecb ने ये बोला है कि जो पहला वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप है न्यूजीलैंड के अगेंस्ट, वो 2 जून से शुरू होगा। 2 जून से उसका वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का मैच शुरू होगा। तो उस हिसाब से देखिए मई के एंड में बातें हैं कि IPL खत्म हो जाएंगी, तो उस हिसाब से आराम से जितने भी 24 players हैं, जितने भी 24 England players हैं, वो लोग पूरे IPL, पूरे IPL सीजन खेल सकते हैं इस बार। तो इससे ये पता चल जाता है कि जो डर था फ्रेंचाइजेस के अंदर कि हमारे जो इंग्लैंड प्लेयर है, जो इंग्लिश players हैं, वो बीच में ही कहीं IPL छोड़ के ना चले जाएं, तो वो डर पर अब फुल स्टॉप लग गया है। अब उनको टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि सारे के सारे players पूरे टेन्योर कंप्लीट करेंगे, पूरा IPL सीजन में वो खेलते हुए मैदान पर दिखेंगे। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। जैसे ही अपडेट्स आ जाते हैं हम आपके साथ जुड़ के आपको वो न्यूज़ जरूर शेयर करते हैं। और प्लीज अगर वीडियोस पसंद आते हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। याद से बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम आप तक पहुंचती रहे।